क्या आप अपनी लाइफ में खुश रहना चाहते हैं और होना चाहते हैं सक्सेसफुल? अगर हाँ तो आज का वीडियो है खास आपके लिए। Hello friends, welcome to motivation is my motto और मैं हूं Pragati Vishwa. तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि वो कौन तीन लोग होते हैं जिन्हें आपको अपनी ज़िंदगी में हमेशा याद रखना चाहिए ताकि आपकी लाइफ बने हमेशा के लिए हैप्पी और सक्सेसफुल। तो देर किस बात की है, करते हैं शुरू से शुरू। नंबर वन है जो लोग आपका दुख में, तकलीफ में, मुसीबत में साथ देते हैं। ये ज़िंदगी के सच्चे रिश्ते होते हैं। ये आपसे सच में प्यार करते हैं, आपकी परवाह करते हैं और ये लोग ज़िंदगी में एसेट्स यानी कि पूंजी की तरह से होते हैं जो आपको हर मुसीबत से आसानी से निकाल लेते हैं। इसीलिए ऐसे लोगों की हमेशा इज्जत कीजिएगा और ऐसे लोगों को हमेशा अपनी ज़िंदगी में शामिल रख के इन्हें कभी मत भूलिएगा। नंबर टू है वो लोग जो आपको दुख में, तकलीफ में और मुसीबत में अकेला छोड़ देते हैं। किसी भी इंसान की पहचान समय आने पे होती है, ऐसा तो आपने सुना ही होगा। और ये वही समय होता है मुसीबत का जब अच्छे अच्छे लोगों के चेहरों से मुखौटे उतर जाते हैं। तो अगर कोई इंसान मुसीबत में आपका साथ ना दे तो उस इंसान की शक्ल को और उसके चेहरे को ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि जो इंसान आपका मुसीबत में साथ नहीं देता है वो आपकी ज़िंदगी में किसी काम का नहीं होता। इसके अलावा नंबर थ्री है वो लोग जो आपको मुसीबत में डालें। देखिए, कई बार कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा सेल्फिश और सेल्फ सेंटर्ड होते हैं। वो अपने फ़ायदे के लिए किसी भी एक्सटेंट तक जा सकते हैं, इतना कि आपको मुसीबत में भी डाल सकते हैं। इन लोगों की एक खासियत होती है कि ये अपने आप को और अपनी गलतियों को इतनी ब्यूटीफुली जस्टिफाई करते हैं कि कई बार लोगों को इनकी बातों पर यकीन हो जाता है। अगर आप ऐसे लोगों की बातों पर यकीन करते हैं तो मैं आपसे एक बात ज़रूर कहूँगी कि ऐसे इंसानों की शक्ल हमेशा याद रखें और ये बात कभी ना भूलें कि जो इंसान एक बार आपको मुसीबत में डाल चुका है वो इंसान आपको दोबारा भी मुसीबत में डालेगा। तो फ्रेंड्स, आपसे मैं इतना कहूँगी कि अगर आप लाइफ में वाकई में सक्सेसफुल होना चाहते हैं और खुश रहना चाहते हैं तो ज़िंदगी में आने वाली जो सच्ची पूंजी है, सच्चे लोग हैं, सच्चे रिश्ते हैं, उन्हें अपने पास समेट के रखने की कोशिश कीजिए और कोशिश कीजिए कि आप अपनी इस पूंजी को बढ़ा सकें, अच्छे संबंध दूसरों से बना सकें। क्योंकि सक्सेसफुल होने का क्राइटेरिया सिर्फ पैसा कमाना नहीं होता। सक्सेसफुल वो इंसान होता है जिसकी पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ दोनों ब्यूटीफुल चल सके। तो फ्रेंड्स, आपसे चलते चलते इतना कहूँगी, खुशियाँ और प्यार बांटने से बढ़ता है। इसी विचार के साथ उम्मीद करती हूँ कि मेरी बातें आप तक पहुँची होंगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बेशक कितने भी व्यस्त रहिए।